देखिए ये iron ख़राब है, इसमें लाइन नहीं आ रहा है। इसमें लाइन क्यों नहीं आ रहा है वो मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं इसका स्विच ऑन कर लेता हूं। देखिए इसमें लाइन नहीं आया। आप यहां पर देख सकते हैं, इस जगह पर देखिए लाइन नहीं आया है। और इसे भी घुमा कर देख लेते हैं। देखिए इसमें लाइन नहीं आ रहा है। अब मैं इस iron को खोलूंगा, तो इसे किस प्रकार खोला जाता है वो मैं आपको बताता हूं। देखिए यहाँ पर एक स्क्रू है इसके अंदर, इसे खोलना होगा। तो इसे खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसे खोल दिया। अब यहाँ पर दो स्क्रू है, ये यहाँ पर देखिए दो स्क्रू है, ये दोनों स्क्रू को खोलना होगा। तो इसे खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसे भी खोल दिया। अब क्या करना है वो समझिए। देखिए इस वायर को चेक करना है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पर ये जो यहाँ पर दो वायर है, ये वाला वायर काला वाला यहाँ आया हुआ है और लाल वाला देखिए यहाँ आया हुआ है। और ये हरा वाला वायर लगता है किसी ने खोला होगा तो इसे गलती से काट दिया या किसी कारण से काटा होगा, ये तो वही जाने। ये अर्थिंग का वायर है, इसे काटना नहीं चाहिए था, इसे लगा देना चाहिए था, लेकिन किसी ने काटा है, खोला होगा तो ये तो वही बता सकता है। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पर ये काला वाला वायर जो आया हुआ और यहाँ पर लाल वाला वायर जो आया हुआ, ये दोनों वायर में series test lamp से चेक करना है। जब इसे चेक करेंगे तो पता चल जाएगा ये वाला वायर ख़राब है या नहीं। तो देखते हैं series test lamp से चेक करके कि इसमें क्या बताता है। तो देखिए ये है हमारा series test lamp board. अगर आपको इस तरह का series test lamp board बनाना नहीं आता है तो आप मेरे चैनल पर जाकर ये वाला वीडियो देख लें। इस प्रकार से आपको चेक करना है। देखिए यहाँ पर ये दोनों वायर, लाल और काला वायर, जहाँ पर ये टाइट किया गया है स्क्रू में, उसी जगह चेक करना। देखिए मैं चेक कर रहा हूँ तो ये series test lamp नहीं जल रहा है। इसका मतलब है कि वायर सही है, तो ख़राब इस iron के अंदर ही है। तो अब क्या करेंगे, जहाँ पर ये यहाँ पर जो ये वाला वायर और ये वाला वायर है, इसमें चेक करना है। ये इंडिकेटर का वायर है ये दोनों, यानी कि पावर ऑन होने का जो लाइट जलता है वही वाला वायर है। तो इसमें चेक करते हैं, यहाँ पर क्या बताता है वो देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर बल्ब जल रहा है, इसका मतलब है कि इस iron का element बिल्कुल सही है। हो सकता है कि thermostat खराब हो। अब तो इस iron को खोलने के बाद ही पता चलेगा। अब मैं इस iron को खोलकर आपको दिखाऊंगा। अलग अलग मॉडल का जो light weight iron होता है उसका खोलने का भी तरीका अलग अलग होता है, इसलिए आपको light weight iron खोलना जानना ज़रूरी है। अगर आप सही तरीके से खोलना नहीं जानेंगे तो iron को तोड़ भी सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ खोलने के लिए आपको बता रहा हूँ किस प्रकार खोला जाता है। देखिए यहाँ पर ये देखिए, ये जो आप देख रहे हैं बहुत से iron में इसे किस प्रकार खोला जाता है, इस तरह से ऊपर की ओर पुश किया जाता है। लेकिन आप इसे इस तरह से पुश करेंगे तो ये नहीं खुलेगा, जोर ज़बरदस्ती करेंगे तो ये वाला भाग टूट सकता है। तो इसे किस प्रकार खोलना वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पर एक स्क्रू है, इसे सबसे पहले खोल लेना है। तो इसे खोल लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। देखिए इस स्क्रू को मैंने खोल लिया। अब क्या करना है वो देखिए। अब देखिए इसे ऊपर की ओर पुश नहीं करना इस प्रकार से। यहाँ पर देखिए इस जगह पर एक केप लगा हुआ है प्लास्टिक का। तो आपको क्या करना है, इस केप को खोलना है। तो इसे स्क्रू ड्राइवर की मदद से इस प्रकार से इस केप को ऊपर की ओर उठाएंगे तो देखिए ये निकल जाता है। देखिए ये प्लास्टिक का केप है और इसके अंदर देखिए एक स्क्रू लगा हुआ है, तो उसे भी स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेते हैं। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है कि इस तरह का light weight iron में कहाँ कहाँ स्क्रू लगा हुआ है, कहाँ कहाँ पर किस तरह से फिट किया हुआ रहता है, इसे ध्यान देना पड़ता है। नहीं तो आप iron को तोड़ देंगे, हैंडल तोड़ देंगे, कुछ और तोड़ देंगे, क्या टूट जाएगा आपसे पता भी नहीं चलेगा। अब देखिए इसे मैं निकाल लेता हूँ। देखिए ये निकल गया।
अब देखिए, आपको ये वाला नॉब खोल लेना है। तो इसे मैं खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ। ये इस प्रकार से उठा लेना है आराम से। ये खुल गया, देख लीजिए। अब क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए, इसमें यहाँ एक स्क्रू है, ये वाला, यहाँ एक स्क्रू है और यहाँ पर एक स्क्रू। ये तीनों स्क्रू खोलना है। तो मैं ये तीनों स्क्रू खोलकर आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, iron का thermostat कैसे चेंज किया जाता है, iron का element कैसे चेंज किया जाता है, अगर इस तरह का वीडियो आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। मैंने इस तरह का वीडियो पहले से डाल रखे हैं। देखिए, ये खुल गया है। अब मैं फिर से आपको series test lamp से चेक करके आपको दिखाता हूँ। देख लीजिए, ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो मैं आपको इसे चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए, ये जो लाइन का दो वायर है, लाल और काला, उसमें मैं इसे टच करता हूँ। देखिए, ये series test lamp बल्ब नहीं जला, लेकिन जब मैं यहाँ पर टच करता हूँ तो देखिए ये बल्ब जलने लगता है। इसका मतलब element बिल्कुल सही है, तो खराबी इसके अंदर कुछ और है, यानी thermostat में खराबी है या फिर किसी और चीज़ में, ये तो खोलने के बाद पता चलेगा। अब देखिए, यहाँ पर एक स्क्रू है, यहाँ पर एक स्क्रू है और एक स्क्रू यहाँ पर है। इस बल्ब को मैं उठाता हूँ तो आपको पता चलेगा, इस जगह पर इसके अंदर में एक स्क्रू है। तो ये तीनों स्क्रू खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या करना है। देखिए, मैंने तीनों स्क्रू खोल दिए। अब मैं इसे इस तरह से खोलना चाहूँगा तो ये खुलेगा नहीं, तो इसके लिए क्या करना होगा वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए यहाँ पर 1, 2, 3, ये तीन स्क्रू खोलना होगा, क्योंकि ये हरा वाला जो है वायर तो पहले से कटा हुआ है, इसलिए मुझे तीन ही स्क्रू खोलना होगा, ये तीनों, क्योंकि इन तीनों में ही वायर लगा हुआ है। तो इसे खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, मैंने ये तीनों स्क्रू खोल लिए। अब ये देखिए आराम से निकल जाएगा, यानी कि ये iron पूरी तरह से खुल जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये इस प्रकार से इसे धीरे धीरे करके आपको खोल लेना है। देखिए, ये खुल गया इस प्रकार से।
अब मैं बताता हूँ इसे क्या करना है। अब इसे फिर से सीरीज लाइन से चेक करना है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ और यहाँ टच किया तो लाइन नहीं आ रहा है, यही मैं पहले भी आपको बता रहा था। लेकिन जब मैं यहाँ और यहाँ टच करता हूँ तो देखिए series test lamp bulb जलने लगता है। इसका मतलब यह हुआ कि element में जब डायरेक्ट लाइन देते हैं तो ये iron काम करने लगता है। तो इसका मतलब है कि thermostat से लेकर आगे जो भी लाइन जा रहा है उसमें इसमें कहीं पर खराबी है। तो इसे मैं चेक करके आपको दिखाता हूँ। आपको यहाँ और इस जगह पर चेक करना है। देखिए ये thermostat भी काम कर रहा है, इसका मतलब है कि इसके आगे कहीं खराबी है। तो देखिए ये वाला वायर यहाँ से होते हुए देखिए इस प्रकार से यहाँ आया हुआ है। तो इस वायर को चेक करते हैं। तो देखिए इस वायर में चेक करते हैं तो देखिए क्या होता है। देखिए ये यहाँ पर बल्ब नहीं जल रहा है, इसका मतलब है कि यहाँ पर कुछ लगा हुआ है इस जगह पर। अब क्या लगा हुआ है तो इस जगह पर इसे देखते हैं फिर से। देखिए ये वायर काम नहीं कर रहा है, इसका मतलब इस वायर में इस जगह पर कुछ लगा हुआ है यहाँ पर। तो इसे मैं खोलता हूँ। खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर क्या लगा हुआ है जो आगे लाइन को जाने नहीं दे रहा है। देखिए इसके अंदर क्या है देखते हैं। इसके अंदर fuse है जो जल चुका है। यही fuse जल गया है जिसके कारण लाइन आगे नहीं जा पाता है। तो ये fuse कितने नंबर का है सबसे पहले आप ये देख लीजिए। अब मैं इसके वायर को डायरेक्ट जोड़ देता हूं और देखता हूं कि ये काम करता है या नहीं। तो देखिए मैंने इसे इस प्रकार से डायरेक्ट जोड़ दिया। अब चेक कर लेते हैं इसे series test lamp से कि ये काम करता है या नहीं। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूं कि ये काम करता है या नहीं।
देखिए ये अब काम करने लगा है। तो ये fuse जो लगाया गया है वो इसलिए लगाया गया है कि हाई वोल्टेज में ये fuse आपका काम करेगा। ये हाई वोल्टेज प्रोटेक्शन के लिए लगाया गया है। तो देखिए ये fuse अगर आपको बाज़ार में मिलता है तो इस तरह का fuse आप लाकर लगा सकते हैं। तो मैं इस तरह का fuse बाज़ार से ख़रीद के लाऊंगा तो मैं आपको दिखाऊंगा कि इसे किस प्रकार से लगाया जाता है। तो ये देखिए यहाँ पर ये element लगा हुआ है इसके अंदर। तो ये element फिक्स element है। अगर आप fuse नहीं लगाते हैं तो अगर हाई वोल्टेज आ गया तो ये element आपका ख़राब होगा, तो ये पूरा प्लेट ही आपको बदलना पड़ेगा। फिर तो आप कहेंगे कि जितना का बबुआ नहीं उतना का झुंझुना, इससे अच्छा तो मैं नया खरीद लूँगा। सही बात है। तो इस fuse को लगा देना है। तो मैं बाज़ार से जब इसे लाऊंगा खरीद के तो मैं आपको दिखाऊंगा कि ये किस प्रकार से लगाया जाता है। देखिए ये fuse मुझे बाज़ार में कहीं नहीं मिला। मैंने कई इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स के दुकान पर, कई इलेक्ट्रिकल पार्ट्स के दुकान पर ढूंढे, लेकिन ये fuse मुझे कहीं नहीं मिला। अगर ऐसी समस्या आपके साथ भी आ जाए तो आप क्या करेंगे, तो मैं बताता हूँ क्या करना है। देखिए यहाँ पर जो दो वायर है, इनमें से दोनों वायर को थोड़ा थोड़ा छील लेना है इस प्रकार से कटर के मदद से। देख लीजिए। अब क्या करना है, इस प्रकार का एक बहुत ही पतला वायर लेना है, देख लीजिए, और इसे इस वायर में अच्छी तरह से लपेट देना है। इसे किस प्रकार लपेटा जाता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए इस पतले वायर का एक छोर इस वायर में अच्छी तरह से लपेट देना है इस प्रकार से। दोस्तों, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड मेरे कई वीडियो हैं, आप मेरे चैनल पर जाकर उन सभी वीडियो को देख सकते हैं और बहुत कुछ सीख सकते हैं। अगर आपको कुछ सीखना है तो मेरे चैनल पर जाकर उन सभी वीडियो को देखें, आप बहुत कुछ सीख जाएंगे। देखिए मैंने इस पतले वायर का एक छोर इसमें अच्छी तरह से लपेट दिए हैं। अब इसे इस प्रकार से मोड़ देते हैं। देखिए अब क्या करना है, अब देखिए, एक छोटा सा इस प्रकार का स्लीव पाइप काट लेना है। ये 1 नंबर का स्लीव पाइप है। इसे इस पतले वायर के अंदर इस प्रकार से डाल देना है। अब क्या करना है, इस पतले वायर के दूसरे छोर को इस वायर में लपेटना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है कि इसका जो ये पुराना वाला स्लीव पाइप है उसे इसमें डाल देना है इस प्रकार से, और उसके बाद इस पतले वायर का दूसरा छोर इस वायर में लपेट देना है अच्छी तरह से। तो इसे मैं लपेटता हूं और आपको दिखाता हूं। देखिए दोस्तों, अगर आपको मेरा ये तरीका पसंद ना आए और आपको कोई दूसरा तरीका आता हो तो आप अपने iron को दूसरे तरीके से बना सकते हैं। अब क्या करना है, इस पुराने वाले स्लीव पाइप को इस प्रकार से ऊपर की ओर सरका लेना है ताकि 1 नंबर वाला स्लीव पाइप इसके अंदर चला जाए, क्योंकि 1 नंबर वाले स्लीव पाइप में पतला वाला वायर डाला हुआ था जो इस पुराने वाले स्लीव पाइप के अंदर चला गया। अब ये बिल्कुल ओके हो गया है, ये fuse का काम करेगा। अब मैं इसे इस जगह पर लगा दूंगा। लगाने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए, मैंने इसे इस प्रकार से लगा दिए हैं। ये अब बिल्कुल fuse का ही काम करेगा। तो अब मैं इसे पूरी तरह से फिट करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि ये काम करता है या नहीं। देखिए, इसे मैंने अच्छी तरह से फिट कर दिए हैं। अब मैं इसके स्विच को ऑन करता हूँ। देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है लाइन आ गया है। ये iron बिल्कुल ओके हो गया है। ये अब गर्म भी होने लगा है। तो दोस्तों, इस प्रकार आप अपने iron को बना सकते हैं।